अस्लामौलेकुम आज यूटोपिक हम डिस्कस करेंगे घेस्थ है ऑर अदर से II टेखनीब अधर्टाइटिनग ने circa क्रॉमेट्टोगराफी इन में क्या फर्वरक थर्ट है ना क्या इन चीजों को आज देखेंगे, चलो जी सबसे पहले हैं, हडिग दो, difference between, difference between, between electrophoreses, electrophoreses and other separating technique and other separating techniques. में क्या फरक है यह चीज आज हमने डिसक्स करनी है, सबसे पहली बात याद रखेगा, electrophoreses आपने की होगी, मैं सिंपल सी एक्जेंपल देता है, पेपर electrophoreses की, या कपली electrophoreses की, दोनों में कुई इतने ज़्यदा फरक नहीं है, हमारे पास पेपर को इस तरह हमारे पहाएं का इंस्ट्रॉमेंट होता है, जिसके हीन साइड पर buffer solution डाला हो था, यहां ने क्या कहा होता है, यह buffer solution है, और इसको उपर आपने paper को दोनों साइडों में buffer solution में टिप किया होता है जिसको हम mobile phase भी कह सकते हैं यह आपने paper टाला हुआ है और यहाँ buffer solution है यहाँ buffer solution यानि कि जो हमारे पास mobile phase है यह liquid portion है वो दोनों साइड पर मौझूद है इस एंड में मौझूद है लेकिन अगर आप कोई दूसरी chromatography करते हैं पेपर chromatography example देता हूँ paper chromatography में आप इस तर पेपर को टिप करते हो और आपके mobile phase सिर्फ और सिर्फ नीचे हम डाल वे होते हैं काम डाल वे तो नीचे हैं अगर में column chromatography की बात करते हो column chromatography में आप क्या करते हो column के अंदर mobile phase को सिर्फ और से उपर वाल साइड से इंट्रोड्यूज करवा रहे होते हो किस साइड से इंट्रोड्यूज करवाते हो उपरवाल साइड से यहां से इंट्रोड्यूज करवा रहे हैं यानि दोनों साइडों पे मुबाइल फेस महजूद नहीं होती सो यह first of all यह पहले तो माम पास वाद-कre-ट्रिक जब मुबाइल फीज होती है वो दोनों सइडों पर मौझूद होती है दूसरिक विथजिए पे們 महझूद होगी इसको लिख से हमारे पास इन और फॉरों औरिप ग्रोंकर्मोन कि वोबाइल फीज mobile phase is present phase is present mobile phase मौज़ होती on the both side on the both side both side while in the case of other separating technique other separating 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 techniques दूसरी separating techniques के गर बात की जाए है mobile phase is present only in one side mobile phase mobile phase सिर्फ और सिर्फ मौज़ूद होती है mobile phase is present is present mobile phase मौज़ूद होगी only in one side only in one side यह हमारे पास पहली चीज आगी अब इसके पास second number पर चीज है वो कफी जादे important है अब याद रखेगा sector फ्रेस में हम components की suppression के लिए parent लाजमी देते हैं क्या करते है यहां पे एक एलाक्टोड लगाए होगा हमने यहां पे एक एक एलाक्टोड यहां पे एक एक एलाक्टोड लगाए होगा तो यह वर चीज हमारे पास necessary है for के अंदर क्रण्ट की रिक्वायर्मेंट होती है जब के दूसरे जितनी स्प्रेटिंग टेक्निक्स हैं उसमें क्रण्ट जुरूरी नहीं है यह बात हमारे पास नेक्स आ जाएगी कि मारे पास क्या नेक्स पॉइंट कि क्रण्ट क्रण्ट जुरूरी है किस काम के लिए जुरूरी है फार अलेक्टो फ्रसे फार अलेक्टो फ्रसे वाई अधर स्प्रेटिंग टेक्निक अधर सिप्रेटिंग टेक्निक सिप्रेटिंग टेक्निक जितने इतनी वी ब्याद दूसरी जिसफेटिंग टेक्निक हैं क्रण्ट ग्रांट के जूरूरत ही नहीं पढ़ती है यह हमारे पास सेकंड चीज़ आगी अब इसके बाद नेक्स पॉइंट देखिएगा अलेक्ट्रो फ्रेस्ट के अंदर हमेशा सेप्रेट कर रहे होते हैं चार जाएंगो अलेक्ट्रो फ्रेस्ट में हमेशा चार्ज पार्टिकल्स को लादा कर सकते हो जबके दूसरी सेप्रेटिंग टेक्निक्स के अंदर आप चार पार्टिकल्स को भी लादा कर सकते हो जबके नोन चार्ट पार्टिकल्स को भी लादा कर सकते हो यह हमारे पास सर्ट पॉइंट आ गया कि इन एलेक्ट्रो फ्रेस्ट इन एलेक्ट्रो फो particles can be separated can be separated while in the case of in the case of other separating technique other separating techniques लेकर जो दूसरी separating techniques हैं उसमें क्या होता है दा separating techniques we required we required या फिर can be separated we can separated can separate separate all type of substance all type of substance किसे भी किसम की चीज़ को लेए कि आप अलादा कर सकते हैं मतलब वो आपकी चार्जड हो भी सकती है और नौन चार्जड भी हो सकती है और नौन चार्जड भी हो सकती है नौन चार्जड भी हो सकती है पर यह बात याद रखेगे यह था यह मारे पास बेसिक बेसिक डिफरेंस के अलेक्टोफ्रेस में हैं और दूसरी separating techniques के अंदर क्या क्या डिफरेंस हैं इनको लाजम याद रखेगे और इसके एक स्क्रीन शोड ले रो अला आफ़ेस झालेक्टोफ्रेस